hello friends, कैसे हैं आप? चलिए आइए आज हम और आप मिलकर बनाते हैं गार्लिक लच्छा पराठा की बढ़िया सी रेसिपी। तो चलिए रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए सबसे पहले धनिया लेंगे और धनिए को बारीक बारीक कट कर लेंगे। जितना बारीक हो सके आप धनिया को उतना बारीक कट कर लीजिए। और साथ में हमें चाहिए होंगे मीडियम साइज़ के चार से पाँच लहसुन की कलियाँ। अगर आपके पास लहसुन बड़ा है तो आप कम ले लीजिए और अगर आपके पास लहसुन बहुत बारीक है तो आप छः से सात लहसुन की कलियाँ ले सकते हैं। और वैसे भी लहसुन अगर आपको ज़्यादा कम जैसे भी पसंद है आप ऐड कर सकते हैं। साथ में चाहिए होंगी कि एक हरी मिर्च, और जो हरी मिर्च है वो कम तीखी है इसलिए हमने एक पूरी डाल दी है। स्टफिंग तैयार हो चुकी है तो अब लेंगे आधा कटोरी गेहूं का आटा और आधा कटोरी मैदा और चार से पाँच चुटकी नमक, और इन सबको एक साथ मिक्स कर लेंगे अच्छे से और थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर आटा लगा लेंगे। आटा बिल्कुल टाइट नहीं लगाना है, थोड़ा सॉफ्ट आटा लगाना है। तो अब आटे के ऊपर थोड़ा सा घी लगा लेंगे और थोड़ा सा मसल कर एक बार आटे को पंद्रह से बीस मिनट के लिए ढककर रख देंगे, जिससे आटा अच्छे से सेट हो जाएगा। पंद्रह से बीस मिनट के बाद आटे को एक बार से दोबारा मसल लेंगे। तो ये देखिए आटा कितने अच्छे से सेट हो चुका है। तो अब इसे दो हिस्सों में बांट देते हैं। अगर आपको पराठे ज़्यादा बनाने हैं तो आप आटा ज़्यादा ले सकते हैं। चलिए ये देखिए दो हिस्सों में इस प्रकार बांट लेंगे। तो अब ये देखिए जो आटे का बॉल बनाना है उसे सबसे पहले इस प्रकार अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए ऐसे बॉल बना लेंगे। अगर आपको इस रेसिपी से रिलेटेड मुझे कुछ बताना है तो आप मुझे COMMENT बॉक्स में COMMENT कर सकते हैं। मुझे आपके COMMENT का इंतज़ार रहता है। तो चलिए ये दूसरा बॉल भी बनकर तैयार हो चुका है।
और अब इनके ऊपर घी लगा देंगे थोड़ा थोड़ा सा। अब जो आटे के बॉल बनाए थे उनमें से एक इस प्रकार उठा लेंगे और उन्हें दोबारा से ऐसे मसल कर दोबारा बॉल बनाएंगे। तो अब थोड़ा सा मैदा डस्ट कर लेंगे और अब इसके ऊपर एक बड़ी सी रोटी बेल लेंगे। जो आम घरों में हम लोग रोटी पकाते हैं ना, उससे थोड़ी सी पतली बेलेंगे। अब रोटी के ऊपर घी लगाएंगे और घी को अच्छे से फैलाकर लगा देंगे, जिससे ये पूरी रोटी के ऊपर लग जाए। और अब जो स्टफिंग तैयार की थी उसे रोटी के ऊपर अच्छे से फैलाकर लगा रखेंगे और साथ में चिली फ्लेक्स को भी ऐड करेंगे। अगर आपको पसंद है तो आप ऐड कीजिए, वरना चिली फ्लेक्स को आप स्किप कर सकते हैं। तो चलिए हल्का हल्का स्टफिंग को प्रेस कर लेते हैं। और अब पिज़्ज़ा कटर या चाकू की सहायता से इस प्रकार कट लगा लेंगे। और अब एक तरफ से इस प्रकार आराम से धीरे-धीरे उठाना स्टार्ट करेंगे। और अब हल्का हल्का प्रेस करते हुए इसे थोड़ा सा खींचकर लंबा कर लेंगे। बहुत ही हल्के हाथों से करना है। और अब इस प्रकार फोल्ड करते हुए इसका एक पेड़ा बना लेंगे। तो ये देखिए ऐसे। तो चलिए इसे बेल लेते हैं। सबसे पहले इसे हाथों की सहायता से हल्का हल्का प्रेस करते हुए थोड़ा फैला लेंगे। और जो प्रेस करना है वो बिल्कुल हल्का हल्का हल्के हाथों से करना है। और जो बेलन की सहायता से अगर इसे बेलना है तो वो भी बहुत ही हल्के हाथों से बेलना है। तो चलिए पराठा बनकर तैयार है, इसे सेक लेते हैं। तवे के ऊपर एक चम्मच घी लगाएंगे और फिर इसके ऊपर पराठा इस प्रकार डाल देंगे और दोनों तरफ से उलट-पलट करते हुए घी लगाकर पराठे को अच्छे से सेक लेंगे। गैस का फ्लेम हमें मीडियम रखना है। मीडियम फ्लेम पर ये पराठे अच्छे से अंदर तक पक जाते हैं।
ये देखिए, पकना स्टार्ट हो चुका है और लेयर्स भी बनने स्टार्ट हो चुके हैं। लीजिए, पराठा बनकर तैयार है। तो अब हम आपको दिखाते हैं इसके लेयर्स। तो ये देखिए, कितने अच्छे लेयर्स बनकर तैयार हुए हैं। हमारे घर में तो ये सबको बहुत पसंद आए और सबने मांग मांग कर खाए। मुझे उम्मीद है कि आप सबको भी ये पराठा बहुत पसंद आएगा। पूरी वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।